मैंने आपको अपनी बिल्डिंग में आम तो दिखाए दिखाए थे, अब दिखाती हूँ मैं आपको जामुन भी। ये देखिए जामुन, जामुन लगे हैं दोस्तों, जामुन नीचे गिरे हैं, ये देखिए खा नहीं सकते एक भी। तो ये मेरी बिल्डिंग की खासियत है। मैं अभी जहाँ रह रही हूँ ये पेड़ है ऊपर, और देखिए जामुन गिरे पड़े हैं। ये सब याद दिलाता है मुरादनगर की, और क्या है। आज मैंने उनको छोड़ के तीन साल हो गए हैं, मुझे दिखाई नहीं दे रही उनकी दौलत, उनका बंगला, उनका गाड़ी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सबके हेमा, जिसको आप लोग करते हैं बहुत प्यार, और आप सभी का, आप सभी के YouTube चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज संडे है और संडे है तो मैं घर पर हूँ और एकांश के साथ हूँ। इस वक्त बज रहे हैं साढ़े ग्यारह के आसपास बज रहे हैं और मैं एकांश को नीचे लेकर आई हूँ क्योंकि आज जो एकांश को केयर करती है वो आई नहीं है, ठीक है। तो आज की जो वीडियो है, बहुत दिनों बाद मैं कोई वीडियो मतलब व्लॉग अप, अपलोड कर रही हूँ। बहुत दिनों बाद मेरा कुछ कहने का दिल किया, हालांकि कहने का दिल तो डेली करता है दोस्तों, पर कुछ ना कुछ काम में बिज़ी रहती हूँ और एक ही शरीर है, एक ही दिमाग है, उतनी ही एनर्जी है, है ना, उतनी हिम्मत है कि चलो कुछ अपना, अपनी लाइफ के लिए कुछ काम कर ले। तो उसी में जो है दोस्तों सोचते सोचते निकल जाता है। कल भी मैं फिल्म सिटी गई थी, तो भी मेरी पूरी कोशिश थी कि मैं चलो फिल्म सिटी में जाऊंगी तो वहाँ पर शूट करूँगी। आ, फिल्म सिटी में गई थी मैं कुछ अपनी मीटिंग के लिए, ठीक है, वो आपको पता चलेगा बाद में कि क्या मुद्दा है, ठीक है। पर आज का जो मुद्दा है दोस्तों वो ये है कि आजकल अभी जो ब्रेकिंग न्यूज़ बनी हुई है हार्दिक पांड्या के बारे में बनी हुई है, जो बहुत ही फेमस एंड कमाल के क्रिकेटर हैं। हालांकि मैं क्रिकेट की बिल्कुल भी फ़ैन नहीं हूँ, मैं बिल्कुल भी नहीं देखती हूँ, चाहे आईपीएल हो, चाहे टी ट्वेंटी हो, चाहे कोई भी टेस्ट मैच हो, कोई भी नहीं देखती हूँ। बट अभी उनकी ये न्यूज़ बन रही है तो आजकल छोटी-छोटी मतलब ज़्यादातर न्यूज़ जो आ रही है वो Divorce की आ रही है, चाहे सेलिब्रिटीज़ हो, चाहे फिर कोई एक कोई भी कॉमन पर्सन हो। तो बड़ी आजकल ये जो है मुद्दा चल गया है। अब जैसे बात करें, एक टीवी एक्ट्रेस हैं दलजीत कौर। दलजीत कौर जी का मैं नाम इसलिए ले रही हूँ, देखिए हार्दिक पांड्या को तो मैं नहीं जानती हूँ पर्सनली, बट दल, दलजीत कौर से मैं एक बार मिली हूँ और उनकी शादी के को लेकर बहुत सारी बातें मुझे पता है। और जो है दोस्तों बहुत गहरा मेरा कनेक्शन है उनके और उनके जो हस्बैंड हैं, बहुत गहरी वाली बातें हैं दोस्तों। Hema ki kahani जो YouTube चैनल है उसमें आगे अब आप लोगों को कुछ नई नई बातें सुनने के लिए ही मिलेंगी, ब्रेकिंग न्यूज़ मिलेंगी। और मैं जो हूँ ना दोस्तों बहुत ठहर के सोच समझ के, खैर चलिए दलजीत कौर को भी साइड में रखते हैं, उनकी बात जब आएगी तब आप खुद ही देखिएगा। अब बात करते हैं हार्दिक पांड्या की कि भाई उनकी बीवी के बारे में कहा जा रहा है, नताशा के बारे में, कि उनको जो है सेवेंटी परसेंट जो है उनकी प्रॉपर्टी दी जाएगी। तो भाई दोस्तों बात ऐसी है, मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगा हुआ है कि मैंने अपने पहले हस्बैंड को इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि वो बहुत गरीब हो गए थे। तो आज मैं ये बता देती हूँ दोस्तों, गरीब की तो ये बात है, दो हज़ार तेरह में उन्होंने मुझे इतना बड़ा चीट किया था और शायद अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो भाई अगर मैं कुछ भी गलत बोलूँ, अगर एक परसेंट भी गलत बोलूँ तो आप कमेंट कर सकते हैं, मुझे फ़ोन कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। जो मेरा बेटा यश के द्वारा भी मुझे आप मैसेज पहुँचा सकते हैं अगर मैं एक भी शब्द गलत बोलूँ, क्योंकि मैं दोस्तों जो बात बोलती हूँ उसका आधा परसेंट ही बताती हूँ, सच बताऊँ तो मैं दो झूठ बोलती नहीं और झूठ बोलने वालों से मुझे सख्त नफ़रत है। और किसी के बारे में भी आज तक मैंने बताया ही क्या है, अगर सच बताऊँ ना तो मैंने फिफ्टी परसेंट भी नहीं बताया, हंड्रेड तो छोड़ दो, या मिर्च मसाला लगा के बात करने वाला तो छोड़ दो। तो दो हज़ार तेरह में उन्होंने मुझे इतना बड़ा धोखा दे दिया था, छोड़ के चले गए थे मुझे मेरे बेटे को, उसके बावजूद भी मैं रही, तभी वो आदमी गरीब हो गया था और जो भी गोल्ड घर था सब उन्होंने चीट कर दिया था मेरे साथ। क्या आज ही मुझे दोस्तों भी पता चला है कुछ दिन पहले, डेढ़ दो महीने पहले कि जो गोल्ड होता है वो स्त्री धन होता है, लेकिन उन्होंने मेरे से पहले ही ये कह के ले लिया था कि तेरे बाप ने नहीं दिया है। और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो देखे और बिल्कुल जस्टिफाई करे कि भाई मैं जो एक एक लाइन बोल रही हूँ, झूठ बोल रही हूँ या सच बोल रही हूँ। हो सकता है आज उस इंसान को रिग्रेट होता भी होगा जब मुझे देखते होंगे कि भाई ये लड़की के साथ मैंने क्या क्या नहीं किया। पर उस वक्त मैं नादान थी, कमज़ोर थी, या यूँ कह सकते हैं कि पावर नहीं थी, ना सोशल मीडिया की पावर, ना समाज के का जो खौफ होता है, या यूँ कह सकते हैं एक मिडिल क्लास फैमिली से, या अपनी माँ को, अपनी बहन को हमेशा जो है दबते हुए देखा है, ये भी कह सकते हैं कि कभी हिम्मत ही नहीं हुई आ, गलत को गलत कहने की, है ना। तो इसीलिए अब जाके ये शक्ति आई है जब आज चार लोग जानते हैं मुझे, जब कहीं जाती हूँ, जब फिल्म सिटी मुझे बुलाया जाता है मेरे नाम की वजह से, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कल दोस्तों। तो बात ये थी कि मैंने गरीब के ऊपर नहीं दोस्तों, गरीब मैं क्या बनाऊंगी। आज मैंने उनको छोड़ के तीन साल हो गए हैं, मुझे दिखाई नहीं दे रही उनकी दौलत, उनका बंगला, उनका गाड़ी। तो मैंने उस आदमी से एक रुपया नहीं लिया दोस्तों। रिग्रेट होता है थोड़ा सा कि ले लेती तो अच्छा होता आज, मतलब जो मेरे नाम पे उन्होंने घर किया हुआ था उसका भी पैसा चीटिंग करके पता नहीं किसको दे दिया। जो गोल्ड था बीस पच्चीस लाख का, वो भी मुझसे झूठ बोल के पता नहीं कहाँ कहाँ रख दिया। और जब मैंने बोलने की कोशिश की तो मुझे यही जवाब आया कि तेरे बाप ने नहीं दिया था। जी हाँ, यही थे। तो दोस्तों सबसे पहली बात ये एक इन्फॉर्मेशन है सभी औरतों के लिए। मैंने अपनी माँ को भी बोला है, बहन को भी बोला है कि भैया जो भी गोल्ड होता है वो स्त्री धन होता है, तो उसको कोई भी इंसान नहीं ले सकता, चाहे वो आपके हस्बैंड ने ही आपको ख़रीद के दिया हो, ठीक है। वो बात अलग है, हेमा शर्मा जैसी कोई दिलदार वाइफ मिल जाए कि भाई ठीक है भैया तू ले जा, गोल्ड ले जा, मेरा नाम तो नहीं लेके जाएगा, मेरी किस्मत तो नहीं लेके जाएगा, बीस पच्चीस लाख के गोल्ड में पूरी ज़िंदगी थोड़ी ना कटेगी। भगवान ने चाहा तो हम एक करोड़ का गोल्ड पहन लेंगे, है ना दोस्तों। क्योंकि जो इंसान ने स्त्री से उसका आ, जो है आ, जो इंसान स्त्री का सम्मान नहीं करता हो, वो उसके गोल्ड का क्या अचार डालेगी, है ना? क्योंकि हर इंसान सम्मान का भूखा है। तो मैंने अपने पति से दोस्तों Divorce में, मेरे एक्स हस्बैंड की बात कर रही हूँ, एक रुपया नहीं लिया। सिर्फ बात हुई थी बेटे की पढ़ाई वढ़ाई को लेके, स्टडी को लेके। पर माँ कसम अगर इसमें भी मैं एक रुपये का भी झूठ बोलूँ तो भैया जो भी मेरे एक्स हैं, तुम अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आके मुझे तुम पकड़ सकते हो कि भैया हेमा तो ये झूठ बोल रही है। एक रुपये का भी जो है उन्होंने जो है अपनी बात पे खरे नहीं उतरे हैं वो। तो हालांकि हे कांश ये, हालांकि हालांकि जब जब रहते थे तो ये होता था कि बच्चा मेरा है, बच्चा मेरा है, और उसको लेके जाना और रात रात भर नहीं लाना। तो आज वो बच्चा ही उनसे दूर है, तो सब कर्मों का फल है। और अगर आप किसी के साथ बुरा करते हैं तो थोड़ा रुकिए आप, थोड़ा रुकिए, मैं बता देती हूँ आपको, थोड़ा रुकिए आप, आपके कर्म आने वाले हैं आपके पास कुछ कुछ ही समय बाद। समय कभी भी बदल सकता है, रातों रात बदल जाता है। और मुझे ऐसा लगता है जब कोई इंसान किसी के साथ चोरी करता है ना, तो वो सारी चीज़ें ना उसकी बीमारी में ही लगती हैं। तो आपकी हेमा जो है ना सोशल मीडिया पे, इसलिए मैं बोलती हूँ, चाहे एक्स के बारे में बोलूँ, चाहे प्रेजेंट के बारे में बोलूँ, चाहे फ्यूचर के बारे में बोलूँ, क्योंकि भाई मैंने किसी के साथ ना चोरी नहीं की है, किसी का एक रुपया खाया नहीं है और ना ही आके खाने की तमन्ना है। इसलिए मैं बिंदास अपनी बात बोलती हूँ। अगर मैं अगर चोर होती ना, एक्स के साथ, प्रेजेंट के साथ, फ्यूचर के साथ, तो माँ कसम बिल्कुल भी नहीं बोल पाती ये बातें किसी के बारे में। एंड what ever I से ना, आई से हंड्रेड परसेंट सच, जिसको बोलते हैं ना, कोई मिलावट नहीं है। तो भाई ये मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लगा है ना, ये बिल्कुल जो है ना कागज़ की रद्दी के बराबर है। और दलजीत वाली जो बात है उसकी तो मैं बताऊंगी। बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो हेमा शर्मा ने दबा के रखी है, बट I think अब समय आ गया है कि सब सम, सारी बातें निकलेंगी डे बाय डे और आपको समझ में आएगा। और एक चीज़ और मैं बोलना चाहती हूँ हमारी सरकार से, हमारी सरकार हालांकि औरतों के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग कदम उठा रही है, भाई एक कदम और उठाइए आप कि एक थप्पड़ का भी जो है ना आप कम से कम एक, एक लाख रुपये तो रखिए, क्योंकि भाई मैंने तो बहुत थप्पड़ खाए हैं, है ना। ये जो भगवान ने मुझे खूबसूरत चेहरा दिया, इस चेहरे पे बहुत थप्पड़ खाए हैं। तो भाई ये मेरे ये मेरी अपील है नरेंद्र मोदी जी से, सरकार से, योगी जी से कि भाई अगर कोई आदमी एक औरत को थप्पड़ मारता है उसका कम से कम एक लाख रुपया तो होना चाहिए, है ना। बदतमीज़ी करता है, एक लाख रुपया कम से कम होना चाहिए। तो मुझे लगता है फिर कोई भी आदमी एक थप्पड़ मारने से पहले सोचेगा, क्योंकि उनको लगता है एक थप्पड़ ही तो मारा है, कौन सी बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन भाई होना चाहिए। और मेरे तो फिर बहुत सारे लाखों रुपए निकल आएंगे दोस्तों। तो हालाँकि बेचारी के लिए बहुत दुख है, मुझे दस महीने में उनकी शादी कहाँ से कहाँ आ गई। अब तो ये आलम है कि उनको, उनके पति के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो किसी को डेट कर रहे हैं। पर चलो कोई नहीं, हमारी तो भाई दूसरी शादी हुई तो हमने तो अपने करियर के ऊपर ध्यान दिया। बच्चा पैदा करने के बाद भी उन्होंने तो बच्चा पैदा नहीं किया, कुछ नहीं किया। So I give a birth to Ekansh. Hi, say hi hi. So ये सो दोस्तों ये हेमा शर्मा ही कर सकती है कि वज़न कम करना, मेंटली फिट होना, फिज़िकली फिट होना and back to the work. और जितनी हेमा पहले फेमस नहीं थी उससे ज़्यादा अपने आप को प्रूफ करना, उसके लिए ना आपका ईमानदार होना बहुत ज़रूरी है मेरी प्यारी सहेलियों। और सुकून से अगर सोना है ना तो देकर ही आप सो सकते हो, किसी से छीन कर नहीं। हालांकि बहुत गंदी गंदी चीज़ें मैं लाइफ में एक्सपीरियंस ले रही हूँ। कोई नहीं दोस्तों, अगर आपकी कहानी नहीं होगी तो फिर आपकी छपेगी कहाँ। तो इसीलिए मैं तो चाहती हूँ कि भाई जब कोई मेरे से छीनेगा लेगा तभी तो मैं पब्लिकली बोल सकती हूँ ना कि भाई हाँ मैंने चलो दे दिया था, उसने ले लिया था, छीन लिया था। अगर मैं दूंगी तो क्या बोलूँगी, है ना। तो इसलिए मेरी तो कहानी अभी स्ट्रॉन्ग और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन रही है और आप लोगों का साथ है, ऊपर वाले का आशीर्वाद है। अभी तो हेमा बहुत बहुत आगे जाएगी, क्योंकि जितना दुख ऊपर वाला देता है उससे ज़्यादा उसके बदले वो सुख देता है। तो अगर आप लोगों की भी लाइफ में दुख है सो डोंट वरी, बस आप थोड़ी सी मेहनत करें, देख, देखना उसका रिज़ल्ट कमाल का आएगा। तो ये बात मैं नीचे इसलिए कही क्योंकि घर पे ना वो फील नहीं आती खुल के बात करने के लिए। मुंबई शहर में छोटे घर होते हैं, तो भाई कोई भी बात मैंने इसमें जो कही है ना, एक परसेंट भी झूठ नहीं है। कमी होगी, फिर से बता रही हूँ, कमी होगी, ज़्यादा नहीं कही है। तो भाई बातों को गौर से सुनना कि जो हेमा शर्मा जो लोगों की मदद करती है, बहुत मदद करने के पीछे भी कहानी है दोस्तों, कहानी के ऊपर कहानी है। So with my little Ekansh, now it's time to say bye bye, take care, अपना ख्याल रख ख्याल रखें और बस दूसरों का छोड़िए, अपने साथ आप ईमानदार रहें, है ना, क्योंकि ईमानदार इंसान ही ज़िंदगी की जंग जीत सकता है। और मैं भगवान का शुक्रिया अदा करती हूँ कि मुझे ऐसा दिल दिया, ऐसा दिमाग दिया कि किसी के साथ मैं चीट नहीं करती हूँ। भाई ये भी ले जा, मेरी तरफ से ले जा, ले मेरा भी ले जा, तू खुश रह, मेरे नसीब में होगा तो इससे ज़्यादा आएगा, और नहीं भी आया तो मेरा नाम जो है ना मेरी खुशी के लिए काफ़ी है। I am thankful to the God, thank you so much. कम से कम जीवन जीने जीते जीते मुझे रिग्रेट तो नहीं है कि साला मैंने किसी के साथ कुछ गलत काम किया है, है ना। बहुत कुछ बाकी है अभी दोस्तों, अभी तो कहानी शुरू हुई है।